एक इंजन की Troubleshooting से परिचय। नमस्ते, इस सेशन में आपका स्वागत है, जो एक इंजन की Troubleshooting से आपका परिचय कराएँगे। इंजन स्टार्ट न होने के कई कारण होते हैं। जब ये पता चल जाए कि इंजन हाल ही में चल रहा था, उन कारणों में से कई कारण हट जाते हैं। इस काम को किसी समस्या के लिए ट्रेजर हंट की तरह मान लें। इंजन को सही हालत में रखने के लिए इसका रख-रखाव ठीक से किया जाना चाहिए। इसे चलाने के लिए तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है। एक स्पार्क प्लग जिसमें स्पार्क पैदा होता है, ईंधन और हवा का सही मिश्रण और इंजन कंप्रेशन। कंप्रेशन टेस्ट के कारण इंजन खराब होने की संभावना सबसे कम होती है। एक मोटर बाइक को किक करके स्टार्ट करने से या हाई गियर पर एंगेज करते समय हैंडल बार से ठेल कर कंप्रेशन स्ट्रोक के रेजिस्टेंस के बारे में पता चल जाता है। किक या धक्का मारते समय अगर भारी रेजिस्टेंस यानी प्रतिरोध हो तो ये ठीक है। बहुत ही पुराने मोटर बाइक के अलावा यह समस्या आमतौर पर देखने को नहीं मिलती है। क्योंकि हमारा इंजन हाल ही में अच्छी तरह चल रहा था, इसलिए कंप्रेशन टेस्ट को हटा दिया गया है। आइए अब हम फ्यूल सिस्टम की जाँच करते हैं और देखते हैं कि इसमें कोई समस्या है या नहीं। टैंक में ईंधन है या नहीं देखें। अगर ज़रूरी हो तो ईंधन डाल दें। पेट कॉक या स्ट्रेनर की जाँच करके देखें कि ये ऑन या रिजर्व पोजीशन पर है। ज़रूरत हो तो एडजस्ट करें। अब कार्बोरेटर चोक ऑन करें। फिर किक स्टार्टर को 10 बार किक करें और चोक को ऑफ कर दें या इलेक्ट्रिक स्टार्ट को 6 सेकेंड तक चलाएँ। अब चोक ऑफ कर दें। स्पार्क प्लग निकालकर इसकी जाँच करें। अगर स्पार्क प्लग गीला है और पेट्रोल की खुशबू आ रही हो तो इसका मतलब है कि ईंधन कार्बोरेटर से होकर कंबशन चेंबर में जा रहा है। यह एक अच्छा संकेत है, पर फिर भी कार्बोरेटर मिश्रण की समस्या हो सकती है। अगर स्पार्क प्लग सूखा है तो फ्यूल फिल्टर या स्ट्रेनर या पेटकॉक जाम हो सकता है। पेटकॉक को ऑफ करें, स्ट्रेनर बाउल निकालकर कचड़े की जाँच करें।
ज़रूरत हो तो साफ़ कर लें। अगर इनलाइन फ्यूल फ़िल्टर लगा हो तो फ़िल्टर के निचले सिरे की फ्यूल लाइन निकाल दें और निकले हुए फ्यूल लाइन के नीचे एक ग्लास रखकर पेटकॉक को ऑन करें। अगर ईंधन आराम से निकल रहा है तो कार्बोरेटर तक का सिस्टम साफ़ है। अगर ईंधन रुक रुक कर निकल रहा है या नहीं निकल रहा है तो फ्यूल फ़िल्टर बदल दें। एडजस्टमेंट्स और जाँच करने के बाद चोक ऑन करके इंजन स्टार्ट करने की कोशिश करें। अगर इंजन स्टार्ट नहीं हो रही है तो स्पार्क प्लग की दोबारा जाँच करें। अगर ये अब भी सूखी है तो शायद कार्बोरेटर जाम हो गया है। इसके फ्लोट वाल्व या फ्लोट बाउल के साथ समस्या हो सकती है या जेट्स जाम हो सकते हैं। आइए अब हम इग्निशन सिस्टम की जाँच करते हैं और देखते हैं कि इसमें स्पार्क हो रहा है या नहीं। यह जाँच करने के दौरान स्पार्क प्लग को नंगे हाथ से न छुएँ। प्लग को पकड़ने के लिए एक इंसुलेटेड प्लायर्स का इस्तेमाल करें। पचास हज़ार वोल्ट्स का झटका लग सकता है। ग्राउंड इंसुलेशन के लिए जूते पहने रखें। ध्यान दें, ये कोई खतरनाक काम नहीं है, लेकिन पेस मेकर या दिल की बीमारियों वाले लोगों को ये काम न करने की सलाह दी जाती है। स्पार्क नज़र आने के लिए मोटर बाइक छाव में होना चाहिए और न कि सूरज की धूप में। अगर पिछली बार निकाला गया स्पार्क प्लग इलेक्ट्रोड गीला है तो कपड़े के एक टुकड़े से पोंछ कर सुखा लें। स्पार्क प्लग वायर कैप को प्लग के साथ जोड़ दें। इग्निशन स्विच ऑन करें। प्लग के थ्रेड वाली जगह को इंजन के साइड पर पेंट न किए हुए फिन्स या किसी साफ़ बोल्ट पर पकड़कर रखें। प्लग वायर या कैप को अपनी जगह पर थामे रखने के लिए प्लायर्स का इस्तेमाल करें। किकर को हाथ से घुमाते हुए या इलेक्ट्रिक स्टार्ट की मदद से इंजन क्रैंक करें और देखें कि प्लग के इलेक्ट्रोड टिप पर स्पार्क पैदा हो रहा है या नहीं। क्योंकि प्लग वहाँ नहीं लगा है, इसलिए कोई कंप्रेशन नहीं है और किक स्टार्टर आसानी से घूम जाता है। अगर इसमें स्पार्क आदर्श रूप से नीले रंग का, नारंगी रंग का भी चलेगा, पैदा हो रहा हो तो यह संकेत है कि इग्निशन सिस्टम काम कर रहा है। प्लग के इलेक्ट्रोड का रंग पीला भूरा से भूरा होना चाहिए। इसका रंग काला होना अधिक ईंधन को दर्शाता है।
जिसका मतलब है कि मिश्रण में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में ईंधन है और सफ़ेद रंग होना कम ईंधन को दर्शाता है, जिसका मतलब है मिश्रण में ज़रूरी मात्रा में ईंधन नहीं है और इस समस्या को हल करने की ज़रूरत होती है। इंजन ऑफ़ होने पर लेकिन इग्निशन स्विच ऑन होने पर अगर स्पार्क पैदा नहीं हो रहा हो तो हेडलैम्प को ऑन करके इसकी जाँच करें। अगर ये जल रहा है तो इसका मतलब है कि बैटरी सही है। स्पीडोमीटर इग्निशन लाइट जलाकर देखें। अगर ये इग्निशन स्विच ऑन करने पर जल जाता है तो इससे पता चलता है कि स्विच काम कर रहा है। इलेक्ट्रोड के सिरों के बीच एक ओम मीटर का इस्तेमाल करके स्पार्क प्लग इलेक्ट्रोड की जाँच करें और रेजिस्टेंस देखें। अगर रीडिंग थोड़े समय के लिए दिखकर बंद हो जाती है, जिसे डेड शॉर्ट फ्लैशिंग भी कहा जाता है, तो इसका मतलब है कि प्लग में खराबी है और इसे बदलने की ज़रूरत है। एक सामान्य रेजिस्टर प्लग का रेजिस्टेंस 6.4 किलो ओम्स होता है। एक नॉन रेजिस्टर प्लग के लिए शून्य ओम का रेजिस्टेंस होना आम बात है। उसके बाद स्पार्क प्लग वायर के इंसुलेशन की जाँच करके देखें कि उसमें कोई दरार या टूटा हुआ है या नहीं, और साथ ही स्पार्क प्लग कैप पर कोई ढीले कनेक्शन होने की भी जाँच करें। अगर कोई तार खराब हो गया है तो तार की मरम्मत कर दें या बदल दें। स्पेशल टेस्टिंग इक्विपमेंट के बिना इलेक्ट्रॉनिक इग्निशन की जाँच करना मुश्किल होता है और ये काम किसी अनुभवी टेक्नीशियन पर छोड़ देना सही है। इस अभ्यास में इग्निशन कॉइल की जाँच करना शामिल नहीं है और इसके लिए ज़्यादा ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है। इस अभ्यास में मुख्य रूप से फ्यूल सिस्टम के पुर्जों, फ्यूल टैंक से लेकर कार्बोरेटर इनपुट लाइन में किसी खराबी की जाँच करना शामिल है। इसके साथ ही बैटरी से लेकर स्पार्क प्लग तक और इलेक्ट्रॉनिक इग्निशन और इग्निशन कॉइल को छोड़कर इग्निशन सिस्टम के पुर्जों की भी जाँच की गई थी। अगर सभी जाँच सही सही किए गए हैं और उनमें कोई समस्या नहीं मिली है तो शायद इलेक्ट्रॉनिक इग्निशन या इग्निशन कॉइल में कोई खराबी है। इग्निशन सिस्टम की जाँच के नतीजों से यह पता चलता है कि स्पार्क प्लग वायर और स्पार्क प्लग कैप के बीच की कनेक्शन खराब हो चुकी है। एक इंसुलेशन टेप की मदद से अब हम वायर और कैप को एक साथ लेकर उनकी सही जगह पर टेप लपेट लेंगे। ऐसा करने से कनेक्शन मज़बूत बन जाएगा और वायर खींचकर ढीला नहीं होगा। अब हम अपना इंजन स्टार्ट करके देखते हैं कि हमारी ट्रबल शूटिंग का काम सफल रहा है या नहीं। इसी के साथ हम इस सेशन के आखिरी पड़ाव पर आ गए हैं। आशा है कि आपने इस सेशन का आनंद लिया होगा। धन्यवाद।